व्यक्तित्व परिष्कार की साधना, ऑडियो टू, जप और ध्यान। नौ दिवसीय साधना सत्रों में साधकों से गायत्री महामंत्र के चौबीस हज़ार जप सहित साधना अनुष्ठान कराया जाता है। गायत्री महामंत्र का प्रभाव, उच्चारण तथा भाव चिंतन दोनों ही प्रकार से होता है। अंतर्राष्ट्रीय संस्था थियोसोफिकल सोसाइटी ब्रह्मविद्या समाज के दिव्य दृष्टि संपन्न साधक पादरी लैडविटर ने गायत्री महामंत्र के प्रभाव की समीक्षा अपनी दृष्टि के आधार पर की थी। उनका कथन यह है कि अत्यधिक शक्तिशाली मंत्र है। प्रकृति की दिव्य सत्ताएँ इसके भाव कंपन से तत्काल प्रभावित होती हैं। किसी भी भाषा में इसका अनुवाद करके प्रयोग किया जाए, इसकी प्रतिक्रिया समान रूप से होती है। संस्कृत में उच्चारण करने से उसके साथ एक विशेष लयबद्ध कलात्मकता भी जुड़ जाती है। उक्त कथन ऋषियों की इस बात का ही समर्थन करता है कि गायत्री महामंत्र असाधारण है तथा उच्चारण एवं भाव चिंतन दोनों ही विधाओं से लाभ पहुंचाता है। इसलिए गायत्री महामंत्र के जप के साथ साथ गहन भाव संवेदना युक्त ध्यान करने का निर्देश पूज्यवर ने दिया है। जप के लिए उपयुक्त वातावरण में बैठकर षटकर्म आदि द्वारा अपना मानस स्थिर जागृत करके जप प्रारंभ करना चाहिए। गायत्री का देवता सविता है, अर्थात वह चेतना धारा जो सूर्य को सक्रिय बनाए है। भावना करें कि जिस प्रकार सूर्य का प्रकाश चर अचर प्रकृति को चारों ओर से घेर लेता है, उसी प्रकार हमारे आवाहन पर इष्ट की चेतना का दिव्य प्रवाह हमें घेरे है। जल में मछली, वायु में पंछी की तरह हम उसी के गर्भ में हैं। इष्ट हमें गोद में, गर्भ में लेकर स्नेह और शक्ति का संचार कर रहा है। हम जप द्वारा उस दिव्य प्रवाह को अपने शरीर, मन, अंतःकरण के कण कण में समाहित कर रहे हैं। इस प्रकार जप करते हुए दिव्य स्नेह, दिव्य पुलकन जैसी अनुभूति होती है। इनमें अपने में इष्ट के समाहित होने, इष्ट में स्वयं के घुलने, एकाकार होने जैसा अनुभव होता है। इस प्रकार तन्मयता पूर्वक जप करने में आनंद और उपयोगिता दोनों है। इससे उत्पन्न परिप्रेषण क्रिया से अपने भीतर प्राणों का संचार होता है, त्वचा कोमल होती है, आँखों की चमक बढ़ती है। ध्यान जितना एकाग्र होगा, अपने भीतर सविता के प्राण की उतनी ही अधिक मात्रा उड़ेली जा सकती है। चिन्ह पूजा से लाभ भी चिन्ह जैसा ही मिलता है। दिनचर्या में जप पूरा करने के लिए पर्याप्त समय मिल जाता है। सवेरे, दोपहर, शाम तीनों समय में सुविधानुसार नित्य की निर्धारित जप संख्या पूरी कर लेनी चाहिए। हर बैठक समाप्त होने पर पास रखे पात्र का जल लेकर सूर्य को अर्घ अर्पित करना चाहिए। भावना करनी चाहिए कि जिस प्रकार पात्र का जल सूर्य को अर्पित होकर विशाल क्षेत्र में भाप बनकर फैल रहा है, उसी प्रकार हमारी भावनाएँ, शक्तियाँ भी समर्पित होकर सीमित से व्यापक हो रही हैं। प्रातः का प्रणाम।
प्रातः ध्यान एवं आरती के बाद सभी साधक अखंड दीप दर्शन एवं वंदनीय माता जी को प्रणाम करने जाते हैं। इस अवधि तक तथा इस क्रम में मौन बनाए रखना चाहिए। मौन से मानस अंतर्मुखी होता है और तीर्थ चेतना में अवगाहन का अधिक लाभ प्राप्त होता है। बातचीत से अपना मन भी बहिर्मुखी होता है तथा अन्य साधकों के चिंतन प्रवाह में भी विघ्न पैदा होता है। इसलिए जागरण से यज्ञ होने तक मौन बनाए रखना उचित है और आवश्यक भी। अखंड दीप दर्शन के साथ उस अखंड चेतना का बोध करना चाहिए जो जीवन के प्रवाह को सतत बनाए रखती है। इसमें पूज्य गुरुदेव की आभा देखी जा सकती है। लोक कल्याण का संकल्प लिए हुए अखंड दीप शिखा की तरह सतत प्रकाशित हो रहे हैं। अपना स्नेह उनके साथ जोड़कर हम भी उस दिव्य ज्योति की एक किरण बनने का सौभाग्य प्राप्त कर सकते हैं। वंदनीय माता जी को प्रणाम करते हुए बोध करें कि जिस मातृ सत्ता का नमस्तस्यै नमस्तस्यै कहकर नमन किया गया है, वही हमारे कल्याण के लिए प्रत्यक्ष रूप में स्थित है। भगवान श्री राम की कृपा पात्र बनने पर भी मातृशक्ति का आशीष पाकर भक्तराज हनुमान के मुख से स्वभावतः निकला था। अब कृतकृत्य भयउ में माता आशीष तव अमोघ विख्याता। श्री राम के काज के लिए हमारे अंदर भी ऐसी उमंग जागे कि मातृशक्ति का अमोघ आशीर्वाद हम पर भी बरस पड़े। परम पूज्य गुरुदेव की चरण पादुकाओं को नमन करते हुए भावना करें कि दिव्य चेतना के रूप में संव्याप्त प्राण प्रवाह में हम सराबोर हो रहे हैं। महाप्राण द्वारा इस मानव जीवन को सार्थक बनाने की शक्ति प्रदान की जा रही है। त्रिकाल संध्या के तीन माध्यम। साधना को अधिक प्रभावशाली बनाने के लिए शास्त्र सिद्ध पुरुषों ने त्रिकाल संध्या करने का परामर्श दिया है। प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में, मध्यान्ह में और सायकाल सूर्यास्त के संधिकाल में। सामूहिक रूप से साधना करने से उसका प्रभाव कई गुना हो जाने के तथ्य सर्वविदित है। इन्हीं सिद्धांतों के अनुसार साधना सत्रों में तीन बार सामूहिक ध्यान प्रयोग कराए जाते हैं, जो इस प्रकार हैं। सविता ध्यान। यह ध्यान प्रातः ब्रह्म मुहूर्त में होता है। प्रातःकाल तीर्थ की प्राण चेतना से ओतप्रोत वातावरण में यह ध्यान परम पूज्य गुरुदेव की वाणी में टेप निर्देशों के आधार पर चलता है। सामने स्टेज पर उगते सूर्य की आभा का दर्शन होता है। पूज्य गुरुदेव के प्रारंभिक निर्देश अपने शरीर मन को स्थिर करके स्वयं को दिव्य प्रवाह से घिरा हुआ अनुभव करने के होते हैं। इसके बाद उनके स्वर में स्वर मिलाकर साधक बारह बार गायत्री महामंत्र का उच्चारण करते हैं। इस समय भावना की जाती है कि युग ऋषि की वाणी के साथ उनकी प्राण चेतना भी प्रवाहित हो रही है। उनके साथ अपने उच्चारण में मन के कंपन एक होकर योग की स्थिति उत्पन्न कर रहे हैं। इस क्रम में साधकों को अनुभव होने लगता है, मानो पूज्यवर का स्वर कहीं बाहर से नहीं, हमारे अंदर से उभर रहा हो।
यह अनुभूति असाधारण लाभकारी होती है। एक बार यह बोध होते ही चिंतन के बीच अनेक बार पूज्यवर की स्वर चेतना अंतःकरण में उभरने लगती है तथा अनेक प्रेरणाएँ, मार्गदर्शन, निर्देश समयानुसार प्रदान करती रहती हैं। मंत्रोच्चार के बाद तीर्थ के दिव्य वातावरण में उगते सूर्य के स्वर्णिम प्रकाश एवं स्वयं को डूबा हुआ अनुभव करने के संकेत मिलते हैं। उस दिव्य प्रवाह प्रकाश का स्थूल, सूक्ष्म एवं कारण शरीरों में संचित होने, उन्हें सुसंस्कारी तथा पुष्ट तेजस्वी बनाने के संकेत प्राप्त होते हैं। इस समय सारी चेतना पूज्यवर के निर्देशों पर केंद्रित रखी जाती है। जो कहा जा रहा है उसका कोई स्थूल दृश्य कल्पना में उभरे या ना उभरे, उस सत्य को अपने अंदर घटित होने की आस्था बनाए रखनी चाहिए। यदि शरीर के किन्हीं अंगों में पुलकन, सिहरन, अंतर्दृष्टि की प्रकाश चिंगारियां किरणों के आकार जैसे बने तो ध्यान का केंद्र उन कौतूहल प्रतिक्रियाओं को नहीं बनने देना चाहिए। पूज्यवर के निर्देशों पर ही चेतना केंद्रित रखनी चाहिए। अंत में असतो मा सदगमय आदि प्रार्थनाएँ करके ओम का गुंजार पूज्यवर करते हैं। इस समय ध्यान में प्राप्त अनुदानों को अपने अंदर स्थिर करने और उनके सदुपयोग की दक्षता उभरने का भाव करना चाहिए। इसके पश्चात पंद्रह मिनट साधक स्वयं जप करते हैं। प्राप्त अनुदानों का मंत्र जप द्वारा अपने व्यक्तित्व में हजम करने जैसा भाव इस जप के साथ किया जाता है। अपने लिए और मनुष्य मात्र के लिए उज्जवल भविष्य के निर्माण की प्रार्थना की जाती है। शंख ध्वनि होने पर यह सामूहिक ध्यान प्रयोग समाप्त होता है। दोपहर में ज्योति अवधारणा। यह प्रयोग मध्याह्न काल में होता है। मुख्य मंच पर दीप प्रज्वलित करके, देव नमस्कार करके दीप यज्ञ के क्रम में 24 बार गायत्री मंत्र स्वाहा सहित उच्चारित किया जाता है। भावना की जाती है कि युग संधि काल में उज्जवल भविष्य की संरचना के लिए युग शक्ति का अवतरण हुआ है। इस प्रयोग द्वारा हमें युग चेतना के साथ आत्मचेतना का योग करना है। हम ज्योति को छूकर स्वयं भी ज्योतित हो रहे हैं। युग शक्ति की महाज्योति में अपनी भावना, विचारणा, साधना आदि को होम करके उनको अनेक गुना शक्तिशाली बना रहे हैं। इस प्रयोग के बीच साधक स्वयं को सशरीर एक ज्योतिपुंज के रूप में अनुभव करने लगता है। जाने अनजाने ही विकारों का दहन होकर संस्कारों का उन्नयन होने लगता है। अपने अंदर अग्रदूत बनकर बढ़ने जैसे युग नेतृत्व कर सकने जैसी क्षमता का विकास होना अनुभव होता है। इस साधना के पश्चात भी आधे घंटे अपना अनुष्ठान परक जप किया जाता है। इस प्रकार के दिव्य ध्यान प्रयोग के साथ जुड़ा हुआ यह जप सामान्य मनोभूमि में किए गए जप की अपेक्षा अधिक गुना प्रभावकारी होता है। नादियो साधना। यह सामूहिक ध्यान प्रयोग सायकालीन आरती के पश्चात होता है। इसमें ध्यान का आधार संगीत होता है। संगीत का सीधा संबंध भाव संवेदनाओं से है। मनुष्य में अनेक प्रतिभाएँ, शक्तियाँ हैं, किंतु सबके मानवोचित देवोपम उपयोग की प्रेरणा भाव संवेदनाओं से ही प्राप्त होता है। उनके अभाव में प्रतिभाओं का दुरुपयोग होने लगता है और वे प्रगति के स्थान पर दुर्गति का कारण बनने लगती हैं। सायकालीन ध्यान में दैवी चेतना के प्रवाह को भाव संवेदनाओं के रूप में आत्मसात करना होता है। भावना की जाती है कि स्वर वाद्य की स्वर लहरी के साथ उच्च स्तरीय भाव संवेदनाओं, स्नेह, आत्मीयता, करुणा, सहृदयता, मैत्री, उल्लास आदि का प्रवाह प्रसारित हो रहा है। ताल वाद्य के साथ शरीर का कण कण, मन, अंतःकरण थिरक रहा है और स्वर की दिव्य संवेदनाओं के साथ एकाकार हो रहा है। इस साधना के समय साधक को लगता है मानो कृष्ण की मुरली दिव्य संवेदनाएँ प्रवाहित कर रही हैं। गोपिकाओं, गौओं की तरह इंद्रियाँ, तन्मात्राएँ, भावनाएँ उनके साथ थिरक रही हैं, नृत्य कर रही हैं और महारास जैसे दिव्य उल्लास का लाभ प्राप्त कर रही हैं। मीरा ने गाया था, पग घुंघरू बाँध मीरा नाची रे। भाव संवेदनाओं के घुंघरू साधक के हर चरण पर खनक उठते हैं। उनकी झंकार आसपास वालों को उल्लासित करती है। यह देख इष्ट चेतना मुस्कुरा उठती है और इन दोनों प्रक्रियाओं से आनंदित साधक इष्ट चेतना के ताल पर द्रुत लय में पग संचालन करता, नृत्य करता दिव्य उल्लास से व्यापक प्रवाह पैदा करने लगता है। त्रिकाल संध्या की यह तीनों ध्यान साधनाएँ पूज्य गुरुदेव की तप साधना की दुर्लभ शोध उपलब्धियाँ हैं। इन्हें सही ढंग से समझकर तीर्थ क्षेत्र में साधनारत होने वाले साधक दीर्घकालीन साधनाओं के लाभ अल्प समय में ही पा जाते हैं। उनके व्यक्तित्व में देवोपम ऐसी विशेषताएँ उभरने लगती हैं जो जीवन को श्री, समृद्धि और स्वर्ग मुक्ति जैसे अनुदानों से युक्त बना सकती हैं। दैनिक यज्ञ, युग तीर्थ के सभी साधक प्रातः अखंड दीप दर्शन के बाद अखंड अग्नि वाली यज्ञशाला में यज्ञ में सम्मिलित होते हैं। शास्त्रों का कथन, महायज्ञश्च यज्ञश्च ब्राह्म्यम क्रियते तनुम, अर्थात यज्ञों, महायज्ञों में साधकों में ब्राह्मी चेतना का संचार होता है। युग तीर्थ में जीवन को यज्ञमय बनाने के प्रखर प्रवाह उमड़ते रहते हैं। यज्ञ के साथ भावना करनी चाहिए कि युग ऋषि के तप मंथन से ब्राह्मी चेतना को युग शक्ति यज्ञाग्नि के रूप में प्रकट किया गया है। हमारा समय, श्रम, साधन समिधाएँ हैं। हमारे सद्भाव, सुविचार, श्रेष्ठ प्रवृत्तियाँ हव्य हैं। युग शक्ति ब्रह्मी ज्योति में हमारी समिधाएँ और भाव भरी आहुतियाँ पड़ रही हैं। हमारा जीवन यज्ञमय हुआ जा रहा है।
आत्मदेव की साधना। यह साधना अपनी सुविधा अनुसार दिन में एक बार भटके हुए देवता के मंदिर में की जाती है। इस कक्ष में दर्पण लगे हुए हैं। दर्पण के सामने खड़े होकर अपनी आत्मचेतना को जागृत, सक्रिय करने की यह विशिष्ट साधना है। सामान्य रूप से मनुष्य अपने आप को परिस्थितियों में बंधा एक कर्ता, भोक्ता ही मानता है, किंतु वस्तुतः उसके अंदर चेतना की अन्य परतें भी हैं, जो दृष्टा निर्देशक और नियंता की क्षमताएँ भी रखते हैं। शरीर के अंदर अनेक जटिल प्रक्रियाएँ चलती रहती हैं, जिन्हें वैज्ञानिक बड़ी मुश्किल से थोड़ा बहुत समझ पाते हैं, किंतु उन प्रक्रिया।